Oppo ने अपना A16e smartphone Indian market में साइलेंटली लॉन्च कर दिया है। तो क्या आपको इस स्मार्टफोन को परचेज करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या क्या इसमें आपको स्पेसिफिकेशंस मिलती है, क्या इसकी प्राइस रखी गई है, इस स्मार्टफोन को अगर आप परचेज करने के बारे में सोच रहे हो तो इस वीडियो को जरूर देखना, वरना बाद में आपको पछताना पड़े। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rahul Mehar, चलिए चलते हैं। पहले मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। DISPLAY की अगर बात की जाए तो इसमें आपको 6.52 इंचेस की HD+ IPS LCD display मिल जाती है, जिसमें आपको 1600 बाय 720 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। 20:9 के इसमें आपको एक्सपेक्टेड रेशियो मिल जाता है। 60 Hz का टच सैंपलिंग रेट और 60 Hz के इसमें आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। साथ ही इसमें आपको 480 निट्स की ब्राइटनेस भी देखने को मिलेगी। तो DISPLAY तो आपको एक अच्छी मिल जाती है oppo 16e smartphone में। PERFORMANCE की अगर बात की जाए तो इस स्मार्टफोन में आपको ऑक्टा कोर का mediatek helio p22t का इसमें आपको processor मिल जाता है, जिसमें आपको 2.0 GHz की क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है। Android 11 मिल जाता है, कलर OS 11.1 देखने को मिलता है, LPDDR4X की रैम मिल जाती है, eMMC 5.1 की इसमें आपको स्टोरेज मिल जाती है। तो गाइस PERFORMANCE तो इसमें आपको एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन के हिसाब से देखने को मिलेगा। PERFORMANCE के बेस पर आपको इसमें कोई अच्छा एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलेगा। वहीं अगर इसके कैमरास की बात की जाए तो इसमें आपको 13 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा मिलता है, जिसमें आपको f2.2 का अपर्चर देखने को मिलता है। 5 मेगापिक्सल के इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है, जिसमें आपको f2.4 का अपर्चर देखने को मिलता है। रेयर कैमरे के साथ में आप 1080p में 30 fps के साथ में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और फ्रंट कैमरे से आप 720p में 30 fps के साथ में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो इसमें आप HD quality में वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। बैटरी की अगर बात की जाए तो इसमें आपको 4230 mAh की बैटरी मिल जाती है। कलर्स की अगर बात की जाए तो Oppo 16e smartphone में आपको 3 कलर देखने को मिलते हैं, ब्लैक, ब्लू और व्हाइट, 3 कलर में आपको ये स्मार्टफोन मिल जाता है। स्पेसिफिकेशंस वगैरह तो आपने देख ली। अब मैं आपको इसकी प्राइस बता देता हूँ और आपको इसको परचेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो भी बता देता हूँ। Oppo A16e smartphone की इंडियन मार्केट में प्राइसेस रखी गई है 3 GB RAM 32 GB की स्टोरेज के साथ 9,990 रुपए, 4 GB RAM 64 GB की स्टोरेज के साथ 11,990 इसकी प्राइसेस रखी गई है। गाइस 4 GB RAM 64 GB की स्टोरेज के साथ 12,000 रुपए की प्राइस काफी ज्यादा है इन स्पेसिफिकेशंस के साथ में, because आपको PERFORMANCE कोई भी खास देखने को नहीं मिल रहा है। कैमरा आपको केवल सिंगल मिल रहा है, रेयर साइड में सिंगल ही आपको फ्रंट में मिल रहा है। DISPLAY तो मैं बोलूंगा ठीक ठाक दी गई और बैटरी तो आपको तब भी ठीक मिल जाती है। इस स्मार्टफोन को मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इस स्मार्टफोन को परचेज करें, because इस प्राइस पॉइंट में आपको अदर कंपनीज के स्मार्टफोन मिल जाएंगे इससे अच्छे स्पेसिफिकेशंस के साथ में। तो आप अदर स्मार्टफोन को देख सकते हो, इसे परचेज आप भले ही ना करो, because कोई खास फीचर्स नहीं मिल रहा है इसमें आपको।